एक खूबसूरत प्लस साइज़ भारतीय लड़की अपने बिकनी undergarments में कैमरे के सामने पूरे एतमाद के साथ खड़ी है, तैयार है कि वो साड़ी बांधने की तरक्की पजीर आर्ट के बारे में बात करे और कैसे वो जदीद तर्ज को रवायती पहनावे में शामिल करती है। इसकी चमकती हुई जिल्द नरम रोशनियों में दमक रही है जब वो अपनी net saree को अपने जिस्म के गिर्द एडजस्ट करती है, ये दिखाते हुए कि हर औरत, चाहे इसका जिस्मानी साइज़ कुछ भी हो, किस तरह साड़ी में खूबसूरती और वकार पा सकती है। आज वो दिखाना चाहती है कि साड़ी बांधने का फ़न कैसे सालों में बदल गया है, इस बात पर जोर देते हुए कि ये पुराना पहनावा जदीद अंदाज के साथ कैसे पहना जा सकता है ताकि शख्सियत, एतमाद और मुअस्सर फैशन को ज़ाहिर किया जा सके। वो सबसे पहले साड़ी बांधने की खूबसूरती का तारुफ़ कराती है, ये बताते हुए कि ये एक छः गज़ का कपड़ा औरतों के हर किस्म के जिस्म के लिए कैसे हैरत अंगेज़ तौर पर काम करता है। वो मुस्कुराती है जब वो कपड़े को छूती है, अपने नाजरीन को याद दिलाती है कि साड़ी सिर्फ एक लिबास नहीं है, ये विरसा, नस्वानियत और फ़न का इजहार है। साड़ी की सादगी और वर्सटाइल नौइयत इसे किसी भी मौका के लिए एक मिसाली लिबास बनाती है, चाहे वो एक मामूली इज्तिमा हो या कोई बड़ी तकरीब, चाहे वो रवायती रेशम हो या जदीद georgette. कपड़ा इस बात का तअय्युन करता है कि आप इसे कैसे बांधते और पहनते हैं। हर औरत को अपने मुनफरिद अंदाज़ को अपनाने की इजाज़त देता है। एक प्लस साइज़ की औरत के तौर पर वो इस हकीकत में खुशी महसूस करती है कि साड़ी बांधना सख्त मेयारों का पाबंद नहीं है। ये तख्लीकी सलाहियत और ख़ुद इज़हार के लिए जगह फ़राहम करता है। This is Plus Fashion World. Like this video and subscribe.